आज हमारे साथ हैं भारतीय जनता पार्टी Ladakh के अध्यक्ष फुनसुक साहब। इनसे बातचीत करते हैं कि अध्यक्ष बनने के बाद में जो जिम्मेदारी दी गई है, किस तरह की जिम्मेदारी वो निभा पाएंगे इस बार।
जी, सबसे पहले सबको नमस्कार, जुले। हाँ जी, जिस तरीके से आपने कहा कि मुझे अभी कुछ दिन हुआ है कि ये नया ओहदा जो मिला है, ये बड़े जिम्मेवार वाला भी है। मैं समझता हूँ ये एक बहुत बड़ा जिम्मेवार कंधों पे है। तो आने वाले दिनों में इसको कैसे चलाना है, क्या है, शायद पार्टी के हाई लेवल पे इसको चर्चा करके शायद मुझे ये दिया होगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि इसको निभाने के लिए सबको साथ ले करके, जिस तरीके से modi साहब का नारा है, सबके साथ सबका विकास और सबका विश्वास, जीतने की हम पूरी कोशिश कोशिश करेंगे और सबको लेकर के चलने की कोशिश करेंगे। जी।
फुनसुक साहब, आप बहुत पुराने राजनीतिज्ञ रहे हैं, आपने भारतीय जनता पार्टी के साथ में काफ़ी पुराना संबंध रहा है, आप एग्जीक्यूटिव काउंसलर भी रहे हैं, कई cec के साथ काम करने का, किस तरह का चैलेंज आप मानते हैं इस समय पार्टी के लिए?
जी। जी। जी, मैं तकरीबन 2005 से जब एल पहली पहली बानी थी तब से लेकर के बीच में का सेरिंग लगरुक जी cec रहे थे, फिर डॉक्टर लोनपो साहब दवा जी cec रहे, फिर जमयांग जी cec रहे, सबके टेन्योर में मुझे कम करने का मौका मिला। दो बार मैं एग्जीक्यूटिव काउंसलर एग्रीकल्चर रहा। आ, तो मतलब सबके साथ में काम करने का मुझे अनुभव तकरीबन मान लो यूटी एल यू टी का भी और ये bjp का भी संस्थापक जिसे माने या मतलब जो फाउंडर माने, उनमें से मैं एक हूँ। सबके सबने काम करने का मौका मिला। जी।
पार्टी ने आपको भरोसा इसलिए दिया है ये पद क्योंकि आपका एक्सपीरियंस बहुत है, और भी लोग थे परंतु आपको इसलिए चुना है कि क्योंकि एक्सपीरियंस आदमी पार्टी को अच्छी तरह चला सकता है।
जी। जी।
आप जो पार्टी के पुराने जो लोग थे, पिलर थे, जिन्होंने पार्टी को यहाँ तक पहुँचाया मेहनत करके, देखने में आया कि जो आम लोगों की धारणा थी कि वो थोड़े अलग थलग पड़े हुए थे।
जी जी।
क्या आपके आने के बाद में हम उम्मीद करें कि, या वो उम्मीद करें कि उनको पार्टी में अब वही स्थान दोबारा से मिलने वाला है?
जी हाँ, ये सही बात है कि हमारे जमयांग जो बिल्कुल ही एक डायनामिक एमपी इस पद पे मतलब अध्यक्ष थे, तो शायद मेरे ख्याल से जमयांग जी बहुत ही संसद में हो, दिल्ली में, इधर मतलब दोनों साइड में दोनों जिम्मेवार थे, तो शायद कमियां रहा होगा, लेकिन हमने महसूस नहीं की। फिर भी अगर कुछ रहा है तो हम पूरी कोशिश करेंगे जिसमें पुराने लोग भी हो, नए लोग भी हो, सबको साथ ले करके चलने की पूरी कोशिश करेंगे। और मुझे पूरा उम्मीद है हम जिसमें से जो भी मतलब सीनियर लोग है, एक्चुअल तो दस्तूर से जो पुराने लोगों को जाना होता है फिर नया आना होता है, वो सारे तो है, लेकिन कुछ लोग अभी है जो बाहर है, तो उनको हम पूरा संपर्क करके, चाहे leh हो, kargil हो, सबको हम साथ लेकर के चलने की पूरी कोशिश करेंगे।
जी जी।
और पूरी उम्मीद है कि आने वाले दिनों में ज़रूर सुधार होंगे। जी।
जि, जितना leh क्षेत्र में, leh डिस्ट्रिक्ट में भारतीय जनता पार्टी का प्रभाव है, उतना Ladakh kargil क्षेत्र में थोड़ा सा कम है।
जी।
आप कैसे उस एरिया में अपनी पार्टी को और सशक्त बना पाएंगे?
जी, आ, हाँ, सबसे पहले तो जो kargil काउंसिल का है या kargil की जो एक्टिविटीज़ थे, जो जे एंड के के साथ में थे तब से लेकर के मतलब आज तक उन, उन दिनों से चला हुआ एक अभी इंस्टीट्यूट है या काउंसिल है। तो आने वाले दिनों में आप तो ना इसमें एनसी रहा ना पीडीपी रहा, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि जो modi सरकार के डेवलपमेंट, जो पैकेज, यूटी देना, इन सब को देखते हुए काफ़ी लोग हमसे जुड़ेंगे। इसमें कभी अभी कुछ गिला शिकवा ज़रूर है, लेकिन उन सबको हम सुधारते हुए और जो गवर्नमेंट ऑफ india के modi सरकार के जो सारे नी, नीति बोले चाहे जो स्कीम्स है, उन सबको लेकर के हम ज़रूर कोशिश करेंगे। और पूरी पूरी उम्मीद है kargil वाले भी इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ेंगे। जिस तरीके से हिस्टोरिक बोले कि ऐतिहासिक बोले, जो ज़ोजिला को अभी टनल पाँच किलोमीटर से ऊपर का टनल मतलब बन बन गया है, तो इस तरीके से मतलब काफ़ी बड़े बड़े जो इश्यूज है उनको एड्रेस किया गया है। और आने वाले दिनों में भी बड़े बड़े जो मुद्दा है वो bjp ही कर पाएंगे। और सेंटर में तो आपको पता ही है bjp अभी भी है, आने वाले दिनों में भी है। तो इनको देखते हुए मुझे पूरा उम्मीद है कि kargil वाले भी ज़रूर जुड़ेंगे हमसे।
आपने, आपकी पार्टी ने चुनाव में वायदा किया था कि भाई ज़ंस्कार को, नुब्रा को और कई क्षेत्र हैं जिला बनाने की, पर पार्टी ने दो जगह, दो जगह को तो मान लिया कि अपना जिला बना ही दिया पार्टी लेवल पर, और बाकी जगह क्या स्थिति है अभी?
जी, जिस तरीके से आपने कहा, संगठन ने नुब्रा और ज़ंस्कर दोनों को पहले ही घोषित, संगठन की ओर से घोषित कर रखा है कि ये दोनों डिस्ट्रिक्ट बनेगा। लेकिन इसके अलावा भी kargil से एक दो जगह जैसे leh से भी शाम, चंगथंग और कई जगहों से इसका डिमांड है। तो हमारा पूरी कोशिश है कि जल्द से जल्द इनके ऊपर भी काम किया जाए और हमें उम्मीद है कि केंद्र केंद्र सरकार इसके ऊपर भी जल्दी ज़रूर निर्णय लेंगे।
ज़ंस्कार वाले तो बहुत तैयार बैठे हैं, काफ़ी समय से डिमांड करे जा रहे हैं, तो क्या चौबीस से पहले उम्मीद करें?
ज़रूर, बिल्कुल, ये संगठन की ओर से पहले घोषित कर रखा है, तो आप मान सकते हैं कि ये जल्द से जल्द ये घोषणा होंगे। ये दोनों को पहले ही संगठन की ओर से घोषित कर रखा है।
पार्टी में महिलाओं की आज की पोजीशन क्या स्थिति है महिलाओं की पार्टी में?
आ, वैसे तो हमारा कहना है, modi साहब का कहना है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, जिस तरीके से ये आदि आबादी हम मान के चलते हैं, तो इन सब को देखते हुए जिस तरीके से आपने पिछले देखा है कि रिंचेन ल्हामो जी तो यूटी Ladakh का ये अध्यक्ष थी, तो उनको उठा करके वहाँ पे हमने ये मेंबर्स बनाया है। उन सबको देखते हुए यही है कि वुमेंस को हमने एम्पावर करना है, तो वो सारे अब देख आप, आपके आंखों के सामने है, सब लेडीज़ को हम ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ रहा है और लोग ज़्यादा से ज़्यादा ओहदा भी हम दे रहा है।
पार्टी में भी उम्मीद करें कि इस तरह की और उनको पावर मिलेगी, सशक्त होंगी महिला?
बिल्कुल मिलेंगे।
एक तो जो नेशनल अभी जो मेंबर है एक रिंचन लामो जी, उस वुमेन उसमें भी मेंबर था, और जो यहाँ पे भी अध्यक्ष के पद अभी खाली है, इन सबको आने वाले दिनों में जल्द से जल्द हम इनको अच्छे से अच्छे मतलब जो वर्कर्स है उनको ले करके और, और इनको बिल्कुल ही मिलेंगे आने वाले दिनों में, जल्द से जल्द हम इसको फिलअप करने की कोशिश करेंगे।
जामवाल साहब के टाइम में जो सांसद भी थे और केंद्र पार्टी अध्यक्ष थे, उन्होंने एनसी दूसरी जो भी पार्टी थी सारी ख़त्म यहाँ पे कर दी, केवल एक कांग्रेस बची है।
जी,
आपका क्या प्लान है आगे?
हाँ, वो तो नेचुरल था ही। वो ये जो भी यहाँ पे एनसी पीडीपी सारे ये एक स्टेट बेस्ड मतलब वो पॉलिटिक्स पार्टी थी, ये नेशनल कोई पार्टी ये थे ही नहीं।
जी।
तो वो जेएंड के जब ख़त्म हुई सारे ख़त्म हो गया। अब देख रहे हैं कांग्रेस भी ना के बराबर है। तो आने वाले दिनों में ज़रूर bjp एक ऐसे मतलब प्लेटफॉर्म है जहाँ से लोगों का भला हो सकता है। तो लोगों को ज़रूर डेवलपमेंट को लेकर के, अपने आने वाले दिनों को लेकर के ज़रूर लोग bjp से जुड़ेंगे।
कांग्रेस को आप कमज़ोर मानते हैं?
जी बिल्कुल ही। जो एक दो काउंसलर है तो वो आपस में पता नहीं क्या क्या अपने छोटे मोटे इश्यूज़ को लेकर के, जो उनके पास में एक मुद्दा है ही नहीं, जो Ladakh की मुद्दा होना चाहिए था, जो एक्चुअल में मुद्दा होना चाहिए था, उनको उनके पास में है ही नहीं।
जी। केडीए और एपेक्स बॉडी मिलने से भारतीय जनता पार्टी को आने वाले समय नुकसान तो नहीं होगा इलेक्शन में, चुनाव में?
ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लोग हैं, ये सारे जानते हैं केडीए क्या है, एपेक्स क्या है, सारे लोग हमसे ज़्यादा जानते हैं, आप ज़्यादा जानते हैं, आज के बच्चे बच्चे जानते हैं कि असली मुद्दा क्या है।
जी।
केडीए का एक बिल्कुल ही अलग मुद्दा था, आपको भी पता है, सुप्रीम कोर्ट तक उनका थ्री सेवेंटी के फिर से लाने के लिए केस चला हुआ है, एफ आई वो डाला हुआ है। तो ये बिल्कुल ही लोगों को गुमराह करने का एक पॉलिटिक्स वो हवा देने की वो है, उसके साथ में एपेक्स उसके साथ में मिल गया। ये एक मतलब इसलिए बोलता हूँ कि ये अपने रास्ते से भटक गया है और लोग जानते हैं, आज की दुनिया जानते हैं कि ये किस तरीके से चल रहा है, बच्चे बच्चे जानते हैं। जिस तरीके से जामयांग जी का मैं मानता हूँ, आज के जितना भी आज तक मान लो आज तक जो भी एमपी रहा है, जो जितने भी रहा है, उन सबको भी अगर इकट्ठे कर दिया जाए तो जामयांग जी ने दो, दो साल में जिस तरीके से संसद में जो जो आवाज़ उठाया, Ladakh के इश्यूज़ को उठाया, वो सारे अगर इससे पहले के सारे एमपी भी अगर मिल, मिला लिया जाए तब भी मतलब इस तरीके से नहीं उठाया होगा। तो संसद तो अपना एक बिल्कुल ही एक डायनामिक Ladakh को एक, आज मैं मानता हूँ आज Ladakh को एक नेता मिला है तो एक एमपी मतलब एक्चुअल नेशनल एक नेता मिला है।
तो मतलब
और cec का कोई मेरे ख्याल से कोई कमी पेशी नहीं है, वो भी एक एडवोकेट है और सबको साथ लेकर के चलने वाला एक व्यक्ति है, तो मेरे ख्याल से इसमें कोई कमी नहीं है।
कल की जो घटना थी, काउंसलर को अंदर नहीं जाने दिया, कारण क्या रहे वो तो इंक्वायरी का विषय है। आपकी पार्टी क्योंकि उसमें भारतीय जनता पार्टी के काउंसलर थे, कांग्रेस के भी थे, इंडिपेंडेंट थे। आपकी पार्टी इस इशू को लेकर क्या सोचती है, क्या होना चाहिए, क्या ये
एक्चुअल अगर कहा जाए तो ये एक साजिश तो नहीं थी, लेकिन ये बदकिस्मत से हुआ मैं समझता हूँ। लेकिन फिर भी जिस तरीके से cec साहब ने या हमने भी तुरंत इसके ऊपर एक्शन लिया गया और एकदम से उन जो दो दोषी तो अभी नहीं कह सकता है, ये कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की मसला है, तो फिर भी एक्शन लेकर के जो भी था उनको लाइन हाजिरी कर दिया गया है। और आने वाले दिनों में बिल्कुल हम अभी भी एलजी साहब से अभी मिल के आए हैं, तो ये सारे इश्यूज भी उठाए थे, तो उनके ऊपर ज़रूर स्टिक स्टिक से स्टिक एक्शन इसके ऊपर ज़रूर होगा। और ये बदकिस्मत से हुआ मेरे ख्याल से, आने वालों में दिनों में ऐसे रिपीट ना हो, ये हमने बिल्कुल ही अभी गवर्नर तक या सेंट्रल गवर्नमेंट तक भी जहाँ पे भी उठाना है हमने उन सब के नॉलेज में दिया है कि इस तरीके से इन फ्यूचर ऐसे ना हो। इसके ऊपर पूरा एडमिनिस्ट्रेशन और पूरा यूटी गवर्नमेंट सारे इसके ऊपर अभी एकदम से मतलब विद इन मैं मानता हूँ कि एक घंटे के ऊपर इसके ऊपर एक्शन लिया गया था। जो मैडम एसपी था उन्होंने खुद ही पर्सनल कौंसल से कौंसल उनसे मिल करके एकदम से इसको सोल्व किया था।
मतलब जो लोग थे उनको लाइन हाजिर किया जो स्पॉट पे थे।
बिल्कुल बिल्कुल, एक ऑर्डर निकाला गया था, इसमें जो भी इसमें इन्वॉल्व थे वो उन सबको नोटिस दिया गया है, वो लाइन हाजिरी कर दिया गया है। जी
युवा, यहाँ का युवा जो रोजगार की तलाश में है, उनके लिए आपके पास में किस तरह की योजना है? क्योंकि युवा बड़ा नाराज है इस समय जो देखने में मिलता है।
जी, ये आज के दिन में सबसे बड़ा इशू है तो युवाओं का ये इशू है। हमने ये भी बिल्कुल ही अभी यूटी गवर्नमेंट के सामने, एलजी के सामने अभी रखा था। आपको भी पता है जिस तरीके से कल एलजी साहब ने बताया, जब से यूटी बना है तब से लेकर आज तक तकरीबन पाँच सौ पचास साढ़े पाँच सौ के करीब तो लोगों को तो नौकरी दे दिया गया है। कल जो एलजी के स्पीच में भी ये शामिल था। लेकिन इस, इसके अलावा तकरीबन आठ सौ से ऊपर एसएससी को रिफ़र किया गया है। तो लोगों का ये सोचना था कि एसएससी एक सेंट्रल का एक मतलब इस इंस्टीट्यूट था, क्या उसमें अपना Ladakh रेजिडेंस वाला रिजर्व रहेगा या जो सिलेबस है वो क्या जे एंड के से के जैसे थे वो आएंगे या जो सेंट्रल वाला होगा, वो सारे कंफ्यूज ज़रूर थे। लेकिन मैं अभी जिस तरीके से अभी बात किया या जिस तरीके से मेरा सोचना है कि ये सारे जो भी Ladakh के रेजिडेंस के जो सर्टिफिकेट है वो पूरा होगा और बाहर से कोई भी नहीं आएगा, अपने सारे लड़कों को उसमें किया इनरोल किया जाएगा। और साथ में जो भी सिलेबस है वो जल्द से जल्द आने वाले पंद्रह बीस दिन में आपके सामने वो सारे सिलेबस भी आएंगे। हिल काउंसिल दोनों leh और मेरे ख्याल से kargil भी दोनों जो सिलेबस के ऊपर लोगों को ट्यूशन देना वो सारे मतलब जल्दी आने वाले दिनों में करेंगे। इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट लेवल की जो S S R P D R है, वो सारे भी मतलब आने वाले दिनों में जल्द से जल्द ये फॉर्म करेंगे और आने वाले दिनों में ये सारे के सारे लोगों को मतलब अभी से ये प्रोसेस शुरू हो गया है कि लोगों को रोज़गार मिलना शुरू हो जाएगा।
यूटी के दो साल, हिल काउंसिल के एक साल, उसको कैसे देखते हैं आप एज ए भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष के तौर पर?
एक्चुअल अगर देखा जाए यूटी या आने के बाद में क्या फ़र्क पड़ा है या क्या होगा, हमें पता है कि जब यूटी बनने से पहले एक एक लाख लाख रुपए के लिए, हज़ार रुपए के लिए रोना पड़ते थे, यहाँ से श्रीनगर जाना पड़ते थे, एलजी से या जो भी चीफ से चीफ सेक्रेटरी, चीफ मिनिस्टर मिलने के लिए, अपॉइंटमेंट मिलने के लिए कौंसल को कई दिनों तक लग जाते थे। आम आदमी तो छोड़ो, आज अपने साथ अपने ही दरवाजे पे गवर्नर है, सारे लोग हैं, और इतना पैसा जो हम खर्च कर पाना मुश्किल हो रहा है। इतना सारे मतलब modi गवर्नमेंट ने, modi सरकार ने इतना सारे मतलब पैकेज दे दिया, आखिर अल्टीमेटली तो हमें पैसा ही चाहिए जो डेवलपमेंट करने के लिए, तो पैसे की कोई कमी नहीं है। हाँ, ये ज़रूर मानता हूँ कि जो यूटी एक अभी एक नया एक बेबी अभी आप यूटी है, दो ही साल हुआ है, तो इसमें बहुत सारे अच्छा भी है तो कमी भी ज़रूर है। बहुत सारे अभी हमें हमारे पास में इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, ये सारे एम्प्लॉयज़ नहीं था, उनका रूल्स नहीं थे, ये सारे ज़रूर मसला था। लेकिन आप अगर कंपेयर करें जे एंड के में सारे जो स्ट्रक्चर है, जो एम्प्लॉयज़ है, वो सारे भी होते हुए वो भी उतना नहीं कर पाया है जितना Ladakh में अभी आज चल रहा है। तकरीबन दोनों इक्वल उस पर चल रहा है। तो मैं मानता हूँ ये सारे डिफ़िकल्टी ज़रूर थे, हम साथ में ये कोरोना था, साथ में अपना ठंड के जो सीज़न थे, तो वो सारे देखते हुए, लेकिन मैं मानता हूँ कि अल्टीमेटली पैसा ही था, एक बजट ही था, वो भी आ गया है। तो जो एम्प्लॉयज़ के इशू थे वो सारे जो भर्ती बोले या जो भी एडवर्टाइज सारे मतलब ये सारे प्रोसेस होना शुरू हो गया है। आने वाले दिनों में बहुत सारे ये खुल खोलेंगे, अभी ये एम्प्लॉयज़ के दरवाजे खुल गया है, तो ये सारे अभी आने वाले दिनों में खोलेंगे। जी।
आपका अनुभव पार्टी के लिए कितने फ़ायदेमंद होगा?
हाँ, ये भी एक बात है, वो तो ज़रूर होगा कि मतलब एक एक्सपीरियंस होना एक अपने आप में एक ज़रूर है। तो वो, वो शायद ऊपर वालों ने भी, जो हमारे पार्टी के हाई लेवल लोगों ने भी मतलब ये देख कर के शायद मुझे इस काबिल समझा होगा। तो हम पूरी कोशिश करेंगे इसको निभाने के लिए, और उम्मीद भी है कि शायद ठीक से कर पाऊँगा। जी।
पार्टी संगठित भी होगी।
हाँ, उसी को देख करके तो ये जमयांग जी के मतलब काफ़ी मतलब उनको वरदान बोझ हो रहा था, इसलिए शायद लोगों मतलब हाईकमांड ने डिसीजन लिया है कि इसको अलग किया जाए। जी जी।
फुनसुक साहब, आपने Focus News से पहला इंटरव्यू आपने Focus News को दिया है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने विभिन्न मुद्दों पर बातचीत की हमसे और मुझे उम्मीद है कि आपका जो टेन्योर, जो भी बचा टेन्योर है, आ, वो बहुत सक्सेस होगा।